Subscribe now and press the bell icon.
Very good morning champions. तो हम फिर से जुड़ चुके हैं अपने इंग्लिश के धमाकेदार सेशन के साथ, जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं about cloze test that we will study very closely, है ना। हम इसको बहुत क्लोजली अच्छे से पढ़ेंगे एक नए अंदाज में और नए पैटर्न के साथ। बेसिकली cloze test में अक्सर हम लोगों ने देखा है कि फिल इन द ब्लैंक्स के वाले क्वेश्चंस करते हैं। आज मैं आप लोगों के लिए new pattern based cloze test लेकर के आई हूं। I know I know कि कल होली थी और आज कहीं कहीं पे और ज्यादा कलर खेला जाता है, बट उस कलरफुल होली के साथ आप लोगों को आज सीखना है cloze test मेरे साथ। जल्दी से इस फटाफट सेशन को शेयर कर दीजिए so that as much as, uh, जितने भी एस्पायरेंट्स हैं वो जुड़ जाएं हम सभी के साथ और किसी के साथ भी ये सेशन छूट ना पाए। तो जल्दी से do mark your digital attendance and don't forget to share the session. Start करते हैं further with the beautiful smile, with the beautiful quote. एक प्यारी सी स्माइल के साथ, एक beautiful quote of the day के साथ हम स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। Think big, trust yourself and make it happen. बड़ा सोचो, अपने पे विश्वास रखो एंड मेक इट हैपन, और उसको कंप्लीट करो, है ना, और उसको पूरा करो। यानी मेक इट हैपन का मतलब क्या हो गया कि उस चीज को आप पूरा भी करो, ठीक है। तो ये चीज हमेशा अपनी लाइफ में याद रखनी चाहिए कि जब तक आप बड़ा नहीं सोचोगे, बड़ा सपना नहीं देखोगे, उसके लिए वर्क हार्ड नहीं करोगे, तब तक की चीजें आगे नहीं बढ़ पाएंगी। So this was the quote of the day, this was the motivational one from my side to you all कि अच्छे से इसी तरीके से बड़ा सोचिए, उसके लिए मेहनत करिए और उस अपने उस ड्रीम को पूरा करिए। तो स्टार्ट करते हैं without any delay cloze test. देखो cloze test क्या होता है, पहले तो हम ये जानें cloze test होता क्या है। Cloze test is some kind of a test जिसमें आपकी ग्रामर, vocabulary इन सब का टेस्ट किया जाता है, इसीलिए आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। cloze test में आपके दो तीन पॉइंट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। दो तीन पॉइंट्स आपके वो इंपॉर्टेंट क्या होते हैं, एक तो आपका ग्रामर, ग्रामर में आपका आ जाता है पार्ट्स ऑफ स्पीच, ठीक है। दूसरा आपका आ जाता है vocabulary. Vocabulary plays a very important role in your cloze test. अब vocabulary का सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि ये बहुत वास्ट है, तो वास्ट vocabulary को कम करने के लिए आपको बस इतना ध्यान देना होगा कि आप डेली जो वर्ड्स पढ़ते हो उनको सिर्फ रिवाइज कर लो, मेमोराइज करने की जरूरत नहीं, क्योंकि जितना ज्यादा आप याद करने की कोशिश करोगे उतना ज्यादा भूलोगे। Just implement those words into your life, अपनी लाइफ में उनको यूज करो, कभी भी गलती नहीं होगी। ओके एवरीवन, चलो अब इसमें हम देखते हैं टाइप्स ऑफ cloze test. कितने तरीके के cloze test हमारे एग्जाम में आते हैं ये जानना बहुत जरूरी है। एक तो होता है वर्ड्स, एक होता है सेंटेंसेस, एक होता है फ्रेजेस। अब कहोगे मैम ये क्या है, वर्ड्स, सेंटेंसेस और फ्रेजेस? तो वर्ड्स देखो, यानी कि आपको किसी ब्लैंक के साथ कोई वर्ड दिया होता है, ठीक है, किसी ब्लैंक के साथ वर्ड दिया होता है, उसके अगेंस्ट आपको ऑप्शंस दिए होते हैं फोर, और एक ऑप्शन दिया होता है नो रिप्लेसमेंट रिक्वायर्ड। ठीक है, नो रिप्लेसमेंट रिक्वायर्ड ऐसा एक वर्ड आपको दिया होता है। ठीक है, तो ये हो गया वर्ड्स टाइप। नेक्स्ट आता है सेंटेंसेस। सेंटेंसेस में क्या होता है कि आपको सिर्फ एक ब्लैंक वर्ड दे दिया गया था, उसके अगेंस्ट ऑप्शंस दे दिए जाते हैं। एक आता है फ्रेजेस, है ना। फ्रेजेस में मतलब हो सकता है आपका यहाँ पे इसके अगेंस्ट कोई फ्रेज दे दिया गया हो, ठीक है, और आपको अगेंस्ट उसके चार ऑप्शंस और नो रिप्लेसमेंट रिक्वायर्ड वाला ऑप्शन दे दिया गया हो। तो इस तरीके के इन टाइप्स के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। इस बार जो नया पैटर्न है, मतलब ऑलमोस्ट ये दो तीन साल से आ रहा है कि इन तरीके के ज्यादा आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं cloze test, फिर चाहे वो प्री लेवल हो या मेंस लेवल हो। Are you getting my point और नॉट? यस और नो? तो रेडी है इन नए टाइप्स के क्वेश्चंस को करने के लिए? Are you all ready? चलिए, तो ज्यादा टाइम वेस्ट करते ना हुए हम स्टार्ट करते हैं अपना cloze test का सेशन। और आपको करना क्या है ये देखिए, आपके सामने क्वेश्चन है कि in the following passage one of the word, some of the words have been highlighted in bold. कुछ वर्ड्स को बोल्ड में हाईलाइट कर दिया गया है। Read the passage and try to understand, मतलब passage को पढ़िए और कोशिश करिए समझने की what it is trying to convey, वो क्या कन्वे करने की या क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं। Then replace the highlighted words with the correct options. Then उन हाईलाइटेड वर्ड्स को करेक्ट ऑप्शन के साथ क्या करें, रिप्लेस करें इफ इट इज रिक्वायर्ड, अगर जरूरत है तो, in order to make them grammatically and contextually correct. अगर जरूरत है रिप्लेसमेंट की तो ही रिप्लेस करें, लेकिन अगर वर्ड करेक्टली दिया हुआ है then you have to mark no improvement required. इस तरीके के इंस्ट्रक्शंस आपको देखने को मिलते हैं। ओके एवरीवन, चलो, very good morning, very good morning all of you, very good morning. चलिए जल्दी से आगे बढ़िए और अब आपके सामने आ गया ये passage. छोटा सा passage है, I just give you all one minute to read. जल्दी से पढ़िए और बताइए कि क्या समझ में आया है। फास्ट एवरीवन, फास्ट। मैं साइड हो जाती हूं तो इसमें आप लोगों को पूरा क्लियरली दिखेगा। जल्दी से बताइए। ओके, जल्दी से रीड करिए। Once you have done reading fast, uh, answer करिए। Done? Once you have done reading just tell me. देखो होली का त्योहार था इसलिए passage भी थोड़ा होली से रिलेटेड ही ले लिया हमने, so it will be interesting to you all.
चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। लिखा है इन व्यू ऑफ होली, मतलब होली के चक्कर में क्या हुआ है, द दिल्ली ट्रैफिक पुलिस, जो दिल्ली की ट्रैफिक पुलिस है, has made simple arrangements to ensure the safety of motorist. जो मोटर कार चलाने वाले हैं, जो मोटर चलाने वाले हैं, बाइक चलाने वाले हैं, उनके लिए सेफ्टी के लिए कुछ सेफ्टी सिंपल अरेंजमेंट्स किए हैं। And special checking teams will also be deployed at major nodes to detect and prosecute traffic violators. मतलब जो ट्रैफिक रूल्स को तोड़ने वाले हैं उसके लिए स्पेशल टीम को डिप्लॉय किया गया है। मतलब डिप्लॉय करने का मतलब हो गया उनको वहां पे असाइन किया गया है, ठीक है। और official said on Saturday, Saturday को ये ऑफिशियल्स ने बोला। तो the traffic police has appealed, traffic police ने ये अपील किया to all motorist to avoid traffic violations, मतलब वो ट्रैफिक के रूल्स को ना तोड़ें, and argued people to follow government directives, यानी कि जो गवर्नमेंट के रूल्स हैं, डायरेक्शंस हैं, उनको फॉलो करें, and not celebrate the upcoming festivals at public places, और जो आने वाले फेस्टिवल्स हैं उनको पब्लिक प्लेसेस में एटलीस्ट ना सेलिब्रेट करें। इससे काफी तरीके की चीजें हानि होती है, हार्म्स होते हैं। So as the festival of Holi will be celebrated on Monday, क्योंकि जो फेस्टिवल ऑफ होली है, हालांकि हम लोग सेलिब्रेट कर चुके हैं नॉट ऑन मंडे, बट ये पैसेज के अकॉर्डिंग है, क्योंकि हम लोग जो फेस्टिवल है होली का वो कब सेलिब्रेट करेंगे, मंडे को करेंगे। So elaborate traffic arrangement have been made to ensure the safety of motorists on roads and strict action will be taken against those found indulging in drunken driving, performing stunts on two-wheelers, riding without helmets, overspeeding, jumping the red light, dangerous driving or any other traffic violations according to the traffic police. यानी कि ट्रैफिक पुलिस के अकॉर्डिंग कोई भी अगर ट्रैफिक रूल्स को वॉयलेट करता है, टू व्हीलर जो स्टंट्स करते नहीं है कि एकदम और गाड़ी अपनी भगाए पड़े हैं, वो खूब स्पोर्ट्स बाइक की तरह चला रहे हैं, और जो ड्रंक होकर के ड्राइव कर रहे हैं, ठीक है, और बिना हेलमेट्स के चल रहे हैं, तो इन सब चीजों को अवॉइड करना होगा। So special checking teams will be deployed, special checking teams को वहां पे असाइन किया जाएगा, डिप्लॉय किया जाएगा at major intersections and vulnerable points to detect and liberate traffic violations, मैं यानी कि जिससे कि ट्रैफिक रूल्स को वायलेट ना किया जा सके। So are you all ready guys, questions करें? चलो आगे भी लिखा हुआ है यहाँ पे, आगे नहीं सॉरी, अब यहाँ पे आपको ए और बी ब्लैंक के लिए हमने ये पैराग्राफ दिया हुआ है और अब पहला आपके सामने ये रहा, you have to fill blank number A. क्या आएगा यहाँ पे? In view of Holi the Delhi traffic police has made simple arrangements to ensure the safety. क्या अरेंजमेंट्स बहुत सिंपल होंगे? दिल्ली पुलिस ने अभी हमने देखा पूरे ट्रैफिक रूल्स को यहाँ पे जिससे वायलेशन ना हो, यहाँ पे उससे रिलेटेड बात कही गई, तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, कौन बताएगा? सिंपल करेक्ट है, यहाँ पे बात क्या हो रही है कि arrangements are being made very carefully to ensure the safety of motorist. तो सिंपल अरेंजमेंट्स तो होंगे नहीं if you have to be very careful. तो यहाँ पे होगा आपका आंसर इलेबोरेट, है ना। क्या होगा आंसर? इलेबोरेट। इलेबोरेट यहाँ पे होगा, यानी कि elaborate is the correct answer to be filled over here, ठीक है। प्लेन, कंसल्टेड और हेस्टी। हेस्टी मतलब इन अ हेस्टी मैनर, यानी कि हरिडली, बहुत जल्दबाजी में। प्लेन अरेंजमेंट्स नहीं होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे प्लेन मतलब एकदम सादे, ठीक है। कॉन्सुलेट का मतलब भी आप लोगों को पता होगा। तो यहाँ पे आप लोग क्या कहेंगे, elaborate is the correct answer. B blank के लिए देखते हैं, बी के लिए ऑप्शंस आपके सामने रहे ये, और हम हो गए हैं साइड। लिखा है will be will also be deployed at major nodes to detect. तो what is this nodes, what is this nodes? अभी इनके मीनिंग्स भी हम आपको बताएँगे, डोंट वरी। पहले आप लोग बताओ आंसर क्या होगा। डाइवर्जेंस, एडजुरेशन, रिट्रीब्यूशन या इंटरसेक्शन। देखो यार यहाँ पे डिटेक्ट डिप्लॉय कहाँ किए जाएँगे, अभी हमने लास्ट में एक लाइन पढ़ी थी कि रिस्ट्रिक्शंस किए जाएँगे और दिल्ली पुलिस के लिए इंटरसेक्शंस ऑफ द रोड, जो कनेक्टिंग रोड्स है उनके लिए, ठीक है, कि जिससे कि प्रोसिक्यूट जो ट्रैफिक वॉयलेटर्स हैं वो ट्रैफिक रूल्स को वॉयलेट न कर पाए। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा intersection is the correct answer. क्या हो जाएगा? Intersection is the correct answer जो यहाँ पे हम फिल करेंगे। Okay everyone, intersection is the correct answer. अब इसके मीनिंग्स देख लेते हैं यहाँ पे, लेकिन ब्लैंक नंबर सी में भी पहले फिल कर लेंगे कि the traffic police has appealed, जो ट्रैफिक पुलिस है उसने अपील किया है सभी मोटरिस्ट से टू अवॉइड ट्रैफिक वॉयलेशंस, कि ट्रैफिक वॉयलेशंस को अवॉइड करे, and argued people to follow government. तो लोगों से वो आर्ग्यू तो करेगी नहीं पुलिस, रिक्वेस्ट करेगी। तो परसुएड, येल्ड, स्नैप्ड या अर्ज्ड, ये तो बहुत जल्दी आप लोग बता लेंगे, ऑब्वियस सी बात है, अर्ज करेगी, रिक्वेस्ट करेगी। तो urged people to follow government directives, और लोगों से ये दरख्वास्त की कि गवर्नमेंट डायरेक्टिव्स, गवर्नमेंट रूल्स जो हैं उनको फॉलो करें, and not celebrate the upcoming festivals at public places, public places में ना सेलिब्रेट करें। ये मीनिंग सारे दिए हुए हैं जिनका मीनिंग आपको नहीं पता है। इलेबोरेट का मतलब होता है डन और मेड वेरी केयरफुली, मैंने आपको पहले ही बताया कि ट्रैफिक रूल्स जो बहुत केयरफुली बनाए जा रहे हैं। प्लेन का मतलब होता है that is easy to see, है ना, इजीली जो चीजें देखी जा सके या अंडरस्टैंड या समझी जा सके या क्लियरली हो। कॉन्सुलेट का मतलब होता है building where a consul works. Hasty मैंने कहा जो बहुत fastly in a haste manner जो किया जाए, जल्दबाजी में किया जाए। डाइवर्जेंस जो डाइवर्जिंग रोड्स होती है ना उसको हम बोलते हैं। एजुरेशन मतलब प्रेयर, अपील और एंट्रीटी। रेट्रीब्यूशन का मतलब होता है किसी क्राइम के लिए पनिश करना। इंटरसेक्शन मैंने बोला ना, place where two और मोर थिंग्स इंटरसेक्ट, जो एक से ज्यादा जगह इंटरसेक्शंस होते हैं। आर्ग्यूड मतलब किसी से आर्ग्यूमेंट करना। परसुएड का मतलब होता है to make somebody to do something by giving him और हर गुड रीजंस, अच्छे रीजंस के साथ उसको काम करने के लिए बोलना, परसुएड करना। येल्ड मतलब बहुत तेजी से चिल्लाना, गुस्से में एकदम एक्साइटेड हो जाना है ना, एकदम गुस्से में उसके ऊपर हावी हो जाना। स्नैप्ड का मतलब टू ब्रेक और be broken suddenly usually with a sharp noise, मतलब बहुत ज्यादा शार्प नॉइस की वजह से you have been snapped. अर्ज का मतलब दरख्वास्त या रिक्वेस्ट करना या एडवाइस करना इज द करेक्ट आंसर। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा इसके मीनिंग्स भी। अब आगे बढ़ते हैं कुछ और ब्लैंक्स की तरफ, यानी कि डी और ई ब्लैंक की तरफ। तो डी और ई ब्लैंक के लिए पहला आपके डी के लिए ये दिया हुआ है, बताइए डी में क्या आएगा। Who is gonna tell? As the festival of Holi will be celebrated on Monday, elaborate traffic मतलब केयरफुल ट्रैफिक अरेंजमेंट्स जो हैं वो करे गए हैं, been made to ensure the safety of motorist on roads and strict action, और स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जाएंगे उनके against those found indulging in drunken activity. तो डिसअलाइंग, एब्सटेनिंग, रिफ्यूजिंग या डिप्रेसिंग इन ड्रंकिंग ड्राइविंग या इंडल्जिंग यहाँ पे करेक्ट है, कौन बताएगा? यहाँ पे इंडल्जिंग करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या है, इंडल्जिंग जो है करेक्ट है। देयरफॉर जो आपका यहाँ पे ऑप्शन होगा that is no improvement needed, क्योंकि जो ड्रिंकिंग ड्राइविंग कर रहे होंगे, जो इंडल्ज होंगे, है ना, जो आपके उसमें मिले होंगे कि वो ड्रंक करके ड्राइव कर रहे हैं, जो उनको पाया गया कि ड्रंक करके ड्राइव कर रहे हैं या परफॉर्म कर रहे हैं स्टंट्स टू व्हीलर्स पे, they are riding without helmets, है ना, ओवर स्पीड में चल रहे हैं, रेड लाइट को पार करे जा रहे हैं, डेंजरस ड्राइविंग कर रहे हैं या किसी भी तरीके के ट्रैफिक रूल्स को वॉयलेट कर रहे हैं, तो यहाँ पे नो इंप्रूवमेंट नीडेड है। नेक्स्ट हमारा ई के लिए ब्लैंक दिया हुआ है, इसमें बताइए क्या आएगा। स्पेशल चेकिंग टीम्स, जो स्पेशल चेकिंग टीम्स हैं उनको डिप्लॉय किया जाएगा at major intersections and vulnerable points to detect and liberate traffic violation. Liberate मतलब होता है फ्री कर देना, तो I hope कि लिबरेट तो यहां नहीं आएगा, तो क्या आएगा? Seize traffic violations, exonerate, prosecute और स्टॉप ट्रैफिक वायलेशंस। ओके, तो यहां पे आपका आंसर हो जाएगा prosecute traffic violations, prosecute traffic violations, है ना, प्रोसिक्यूट करना, ठीक है। तो इसका मीनिंग देख लेते हैं कि प्रोसिक्यूट का मतलब हो गया to officially charge somebody with a crime. अगर किसी ने ट्रैफिक रूल्स को वॉयलेट किया तो उनके ऊपर कहीं ना कहीं चार्जेस लग जाएंगे। इंडल्ज मतलब होता है अपने आप को अलाउ करना फॉर डूइंग समथिंग। डिसअलाउ मतलब not to allow something. Abstaining मतलब to choose not to do और हैव समथिंग, मतलब कुछ ना करना। रिफ्यूजिंग मतलब मना कर देना, ठीक है। सम डिप्रेसिंग का मतलब डीमोरलाइज कर देना, बहुत पेनफुल हो जाना। लिबरेट मतलब मैंने बताया था टू बी फ्री। सीज मतलब किसी चीज को स्टॉप कर देना। एक्सोनरेट मतलब to say officially that somebody was not responsible for something bad that happened, मतलब जो बुरा हुआ उसके लिए वो बंदा या बंदी रिस्पॉन्सिबल नहीं है। एंड स्टॉप का मतलब तो पता ही है, टू स्टॉप मूविंग और समथिंग और फिनिश मूव, फिनिश मूविंग। तो ये इसके मीनिंग्स हो गए। ये पैसेज इजी था, हमने इजीली इसको कर लिया। अब नेक्स्ट टाइप ऑफ passage, देखो अगेंस्ट वर्ड्स दिए थे इसलिए और हमारे लिए इजी हो गया। कई लोग सिंपल अरेंजमेंट जैसे फर्स्ट था तो उसके साथ जा सकते थे, लेकिन केयरफुल अरेंजमेंट्स की बात की गई थी तो हमने एलैबोरेट कर दिया। ओके एवरीवन, चलो नेक्स्ट passage रहा आपके सामने ये। First read it out, then we'll do the questions. Fast everyone, you all have to read it yourself. बहुत इजी passage है, बहुत इजी, जल्दी से पढ़िए। I know सब लोग होली से बहुत ज्यादा थके होंगे और आज भी होली खेलने के मूड में हैं और अभी कहो हो सकता है खेल भी रहे हो। डन रीडिंग, छोटा सा passage था। देखो इस तरीके के cloze test को हम पढ़ते कैसे, हमने बार बार बताया, फिर से बता रही हूँ। देखो जैसे अगर once in a while I have to read it तो how will I I do it. The first regional conference, जो पहली रीजनल कॉन्फ्रेंस हुई अफगानिस्तान होस्टेड बाय इंडिया, जो भारत द्वारा होस्ट की गई थी, was successful in forging, forging मतलब फॉर्ज मतलब uh, धोखा, ऑन थ्री की इश्यूज, तीन की इश्यूज पे की गई, preventing the war torn country, युद्ध वाली कंट्री देश, from becoming a safe for global terrorism, जो ये पूरा ग्लोबली टेररिज्म आतंकवाद फैल रहा है, the need for a truly inclusive government in Kabul and unimpeded delivery of humanitarian aid to the Afghan people. Wednesday's meet, Wednesday, sorry, Wednesday's meeting was attended by security czars of Iran, Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan and Uzbekistan. All countries with huge, ये सभी कंट्रीज क्या थी, with huge in the stability of Afghanistan, stable थी अफगानिस्तान के साथ। It would appear the outcomes of the Delhi Regional Security Dialogue exceeded India's expectations, जो भारत की expectations थी उससे बढ़ गई। As there was a great degree of convergence in assessments made by the eight countries about the and challenges emanating from Afghanistan. This was reflected in the Delhi Declaration of Afghanistan. तो यहाँ पे अफगानिस्तान में जो मीटिंग हुई थी, जो रीजनल कॉन्फ्रेंस हुई थी by India, that is hosted by India, उसके बारे में बात की गई। चलिए एक एक करके ब्लैंक्स को फिल करते हैं। The first regional conference on Afghanistan hosted by India was successful in forging a, किस चीज में सक्सेसफुल थी? फॉर्जिंग अ यूनानिमिटी, यानी कि एकमत होना। कॉन्सेंसस, कॉन्सेंसस का मतलब होता है अग्रीमेंट करना, ठीक है। एग्जॉर्टेड का मतलब क्या होगा यहाँ पे? जो यहाँ पे एक्चुअली बात करी जा रही है, it is talking about the, अच्छा कोई कुछ कह रहा है? नहीं, पढ़ो इसको, सॉल्व करो पहले। Success of India in building an agreement, किसी एक एग्रीमेंट को किस कुछ कुछ इश्यूज को लेकर के जो भारत की सक्सेस है उसके बारे में बात करी जा रही है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा बताइए?
यहाँ पे पहली बात तो अगर हम देखें तो एक वर्ब की हमें नीड है, यूनानिमस, यूनानिमिटी का मतलब एकमत होना, तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा बताओ? कॉन्सेंसस मतलब फॉर्जिंग अ अग्रीमेंट, किसी चीज पे अग्री होना, क्योंकि रिपेरेशंस और आपका, अ, कंपेंसेशन ये दोनों एक ही हैं, ये एक दूसरे के क्या हैं, सिनोनिम है, तो ये इसमें नहीं आएँगे, ये एक दूसरे के सिनोनिम है। और कंपेंसेशन और रिपेरेशन का मतलब ही एक होता है, कॉम्पनसेट करना, ठीक है। तो ये तो यहाँ पे फिल नहीं होंगे, तो यहाँ पे बचा क्या, यूनानिमिटी मतलब एक मत, एक मत नहीं, यहाँ पे भारत की सक्सेसफुल की बात करी, भारत की सक्सेस की बात की जा रही है कुछ इश्यूज पे, ठीक है। तो फॉर्जिंग अ कॉन्सेंसस तो बोल सकते हैं, तो यही हमारा करेक्ट आंसर है option number B. Second blank के लिए देखिए क्या आएगा, preventing the war torn country from becoming a safe for global terrorism. तो becoming a safe shelters, refugee, haven और हेवन और हार्बरिंग, क्या होगा यहाँ पे? यहाँ पे हैविंग अ शेल्टर और रेफ्यूजी की अगर हम बात कर दें, that is the, it means a place of safety, ये तो प्लेस ऑफ सेफ्टी की बात कर देंगे। तो ऊपर क्या बोला जा रहा है, ऊपर क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, becoming a safe, a safe what, haven, obvious सी बात है हेवन, एक सेफ हेवन चाहिए आतंकवाद से बचने के लिए, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा option number C as the correct answer. Next blanks देखते हैं, यहाँ पे कॉन्सेंसस मैंने बताया ना, एग्रीमेंट, एग्जॉर्ट मतलब होता है किसी चीज को एनकरेज करना, रेफ्यूजी मतलब सेफ्टी के लिए यूज होता है, थ्रेट्स मतलब वार्निंग, हॉस्टाइल मतलब जो, अ, बहुत अनफ्रेंडली होता है, हेटफुल होता है, convergence is some kind of union या मीटिंग, अपोजिट मतलब डाइवर्जेंस जो होता है, ऑप्रोब्रियम मतलब होता है हार्श क्रिटिसिज्म, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं थर्ड ब्लैंक में क्या आएगा, all countries with huge in the stability of Afghanistan. तो ह्यूज क्या होंगे, स्टेक्स यानी कि शेयर्स। तो इन तीनों में अगर हम देखें तो सबसे इंटरेस्टिंग और गैम्बल तो नहीं होगा, राइवलरी मतलब कॉन्फ्लिक्ट, तो विद ह्यूज स्टेक्स की बात करेंगे यहाँ पे, तो आंसर हमारा यहाँ हो जाएगा stakes as the correct answer, ये तो देख के ही पता चल गया। आगे लिखा हुआ है India's expectation at there was a great degree of convergence, अभी मैंने बताया मीनिंग इसका, in assessments made by the 8 countries about the ultimate and challenges, about the warn and challenges, about the treaty and challenges. Hostile मतलब अनफ्रेंडली, थ्रेट मतलब डराना धमकाना। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, यहाँ पे आ जाएगा थ्रेट्स, क्योंकि टेररिज्म की बात हो रही थी, that is challenging and emanating from Afghanistan. Last blank की तरफ बढ़ते हैं कि this was reflected in the, ये कहां पे रिफ्लेक्ट हुआ, दिल्ली डिक्लेरेशन जो था ऑन अफगानिस्तान उसके बारे में। तो दिस कन्वर्जेंट यूनियंस और कन्वर्जेंस, तो दिस यहाँ पे एक प्रोनाउन है। इसके बाद हमें यहाँ पे किसकी नीड है, यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट एक्चुअली जो फोकस कर रहा है ना वो मीटिंग और कन्वर्जेंस पे फोकस कर रहा है, यानी कि मीटिंग के बारे में बात कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे एक प्रोनाउन जो है वो उसी को मॉडिफाई कर रहा है खाली, तो आंसर हो जाएगा कन्वर्जेंस। इन सभी के मीनिंग्स हमने आपको ऑलरेडी दिए हुए हैं। आई होप ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इस cloze test को और अच्छे से पढ़ने के लिए मेरी नेक्स्ट क्लास में जरूर जुड़िएगा, जिसमें हम कल मिलने वाले हैं आपसे साढ़े दस बजे, और उसमें हम पढ़ेंगे फिलर्स। उसमें हम क्या पढ़ेंगे? फिलर्स का पार्ट टू, पार्ट वन हमने पहले पढ़ा था होली से पहले, अब हम पार्ट टू पढ़ेंगे। So stay tuned with me, और अगर सेशन समझ में आया हो so don't forget to like, share and subscribe the channel and hit the bell icon so that you can get each and every notifications. Till then, thank you and have a great day ahead.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.